Good morning students, polar equation of conic के इस लेक्चर में आज हम कुछ solved questions करेंगे। पिछले वीडियो में मैंने आपको इनकी थ्योरम्स कराई थी, आज उन सबसे संबंधित हम सवालों को हल करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन है, find the condition so that the line A upon R equal to cos theta plus C sine theta touches the conic L upon R equal to one minus E cos theta. यानी कि हमें वह प्रतिबंध ज्ञात करना है जबकि जो हमारे पास में लाइन है वो A upon R equal to cos theta plus sine theta दी हुई है, शाखा L upon R equal to one minus E cos theta पर वो स्पर्श करती है। तो कोण की इक्वेशन तो हमारी क्या दी हुई है, conic की इक्वेशन तो हमको ये दी हुई है और ये इक्वेशन हमारी tangent की है। तो हमें क्या प्रूव करना है कि वो कंडीशन ज्ञात करनी है जब ये जो tangent लाइन है ये इसको स्पर्श करे, ये वाली जो लाइन है ये, ये इस tangent को, सॉरी इस conic को स्पर्श करे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले हम कंडीशंस लिख लेंगे। हम जानते हैं कि conic की given equation L upon R equal to one minus E cos theta के किसी बिंदु P angle alpha बनाती है उस पर tangent की इक्वेशन होती है, जो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताई थी, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ आप देख लेना। वो क्या होती है हमारे पास में, L upon R equal to minus E cos theta plus cos of theta minus alpha. जब यहाँ पर conic की इक्वेशन, यहाँ पर conic की equation one plus E cos theta होती थी तो tangent की equation E cos theta plus cos theta minus alpha होती है। अब हमको यहाँ पर conic की इक्वेशन ये दी हुई है तो इसके अकॉर्डिंग हम tangent की इक्वेशन लिखेंगे जो कि ये होती है। अब यहाँ पर इसको हम खोल लेते हैं, that implies L upon R equal to minus E cos theta plus cos theta cos alpha plus sine theta into sine alpha. इसको हमने खोल लिया। अब इसको और सिंप्लीफाई करें हम तो that implies L upon R equal to minus E plus cos of alpha, इन दोनों में से हमने ये इन दोनों में से हमने कॉमन लिया कॉस थीटा, तो यहाँ पर आया cos theta plus sine theta sine alpha. अब हमारे पास में ये जो इक्वेशन है, ये इक्वेशन नंबर हमारे पास में हो गई वन, और जो लाइन हमको दी हुई है तो वो लाइन क्या है हमारे पास में, लाइन अगर हमारे पास में दी हुई है, यदि रेखा हमको जो दी हुई है वो है A upon R is equal to cos theta plus C sine theta. हम मान लेते हैं कि जो हमको लाइन ये दी हुई है A upon R cos theta plus C sine theta, ये इसको टच करती है। अब ये टच करती है तो हमको इसकी कंडीशन हमको निकालनी है, तो ये वाली समीकरण मान लेते हैं हम, ये समीकरण नंबर दो है। तो conic वन, जो हमारा conic वन है, इसको बिंदु पी अल्फा पर स्पर्श करे तो compare the both two lines, तो दोनों की तुलना करने पर। अब हमारा ये जो conic है, हमारा जो conic की इक्वेशन है, ये conic की इक्वेशन हमारे पास में थी ये, इस conic की tangent की इक्वेशन हमारे पास में ये वाले आई। तो ये जो tangent की इक्वेशन है, ये tangent की इक्वेशन का वो होती है स्पर्श रेखा की समीकरण। तो इसको और इसको अगर हम कंपेयर कराएँ वन और टू को, तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, यहाँ पर देखिए एल अपॉन आर है, यहाँ ए अपॉन आर है, तो हम करेंगे कंपेयर में L upon A equal to, यहाँ से minus E cos alpha minus E sorry minus E plus cos alpha, यहाँ कॉस थीटा है ये और यहाँ भी कॉस थीटा है। इस कॉस थीटा का कोफिशिएंट कितना है यहाँ पर वन, तो हम यहाँ पर नीचे लिखेंगे वन is equal to, यहाँ पर कितना है साइन थीटा का कोफिशिएंट है साइन अल्फा, तो हम लिखेंगे यहाँ पर साइन अल्फा अपॉन यहाँ पर कितना है इसके साथ सी है, तो हम यहाँ लिखेंगे C. That implies L equal to कितना हो गया हमारे पास में minus A E plus A cos alpha और L plus A E is equal to A cos alpha, that implies L plus A E upon A equal to cos of alpha. ये इक्वेशन नंबर हमारी थर्ड हो गई। अब हम इसी तरह से ये वाली जो स-, ये, ये जो समीकरण है, ये वाला, सॉरी, ये जो हमारा है L upon this, L upon A और साइन अपॉन सी, इससे हम क्या निकालेंगे, इससे हमारा निकलेगा and L C upon A equal to sine alpha. हमें अल्फा हटाना है तभी तो हमें कंडीशन निकलेगी। तो हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर थ्री और फोर्थ को स्क्वायर करके जोड़ देंगे। इक्वेशन थ्री एंड फोर्थ को स्क्वायर करके ऐड करने पर तो हमारे पास में आ जाएगा L plus A E upon A का whole square plus L C upon A का whole square equal to cos square alpha plus sine square alpha और E plus L upon A का whole square plus L C upon A का whole square equal to one, जो कि line A upon R equal to cos theta plus C sine theta का conic L upon R equal to one minus E cos theta को स्पर्श करने का अभीष्ट प्रतिबंध है। ठीक है, इसके बाद अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड है, a conic is described having the same focus and eccentricity as the conic L upon R equal to one plus E cos theta. मतलब एक हमको एक शांकव दिया हुआ है L upon R is equal to one plus E cos theta का। अब एक और हमको जो शांकव है दूसरा वो हम बनाएंगे जिसमें कि इसेंट्रिसिटी यानी कि ये ई और इसकी जो फोकस है वो दोनों के दोनों सेम हो। तो ये कंडीशन हमें निकालनी है कि the two conic touches at the point theta equal to alpha. अगर ये दी हुई है, सॉरी, ये कंडीशंस कि दोनों conic एक दूसरे को टच करते हैं point theta equal to alpha पर, तो हमें सिद्ध करना है कि जो उनका लेटस रेक्टम है दूसरे वाले conic का वो ये होगा।
यानी दोबारा से समझाती हूँ, एक शांकव जिसकी नाभि तथा उत्केंद्रता वही है जो कि शांकव L upon R equal to one plus E cos theta की है। तो एक दूसरा हमारा शांकव है जिसकी भी नाभि और उत्केंद्रता सेम वही है जो हमारा ये वाला जो conic है इसकी है। अब दोनों शांकव एक ही बिंदु जहाँ पर कि थीटा इक्वल टू अल्फा है वहाँ पर स्पर्श करते हैं, तो सिद्ध कीजिए कि नाभिलंब की लंबाई हमारे पास ये होगी। हमें इसका मतलब हमें लेटस रेक्टम निकालना है दूसरे वाले conic का। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले हम समीकरण लिखेंगे। तो the given equation of conic is L upon R is equal to 1 plus E cos theta and let, माना कि second equation of conic is L dash upon R equal to 1 plus E cos theta minus gamma. ये हमारी इक्वेशन नंबर वन हुई, ये हमारी इक्वेशन नंबर टू हुई। अब हमें एल डैश निकालना है, तो अब इन दोनों समीकरणों पे हम tangent निकाल लेते हैं। सो, इन दोनों समीकरण पर, या यूँ कहें कि शांकव पर स्पर्श रेखाओं का समीकरण होगा। पहली वाली का क्या होगा, L upon R equal to cos E cos theta plus cos of theta minus alpha, और दूसरी वाली का हो जाएगा L dash upon R equal to E cos theta minus gamma plus cos of theta plus alpha. ये हमारा इक्वेशन नंबर तीन और ये हमारी इक्वेशन नंबर चार हो गई। अब समीकरण चार और तीन व चार की तुलना करने पर अब हम इन दोनों समीकरण की, ये जो हमारे पास में दो समीकरण है, एक तो ये और एक ये, इन दोनों को हम कंपेयर करते हैं आपस में। तो कंपेयर करने पर यहाँ से ये लेंगे हम पहले ऊपर, तो ये आया एल डैश अपॉन ये, इसका ये एल आ गया is equal to cos alpha plus E cos gamma, ये हमने इस, इनको खोल लिया जैसे मैंने पिछले वाले में खोला था, इसको भी और इसको भी, सॉरी इसको और इसको, इन, इनको, इन सबको हमने खोल लिया जैसे कि हमने पिछले वाले में खोला था। यहाँ पर सॉरी ये कॉस अल्फा माइनस गामा है, cos alpha, cos theta minus alpha आएगा। तो यहाँ पर हम इसको वैसे ही खोल लेंगे जैसे कि हमने पिछले वाले क्वेश्चन में किया था। तो ये हो गया cos alpha plus E cos gamma upon cos alpha plus E is equal to sine alpha plus E sine gamma upon sine of alpha. तो इसको हम कंपेयर करके अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे। तो that implies E cos of gamma equal to L dash upon L minus one plus E L dash upon L. ये हमारी समीकरण नंबर पाँच हो गई। यहाँ से हमने गामा निकालेंगे तो इसको हमने पहले क्रॉस मल्टीप्लाई करा और उस इस वाले टर्म को हमने यूज़ करके पहले क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया और फिर सिंप्लीफाई करके हमने ये वाली समीकरण निकाली। इसी तरह से हम साइन के लिए निकालेंगे, तब साइन के लिए जब हम करेंगे तो एक तो ये वाली समीकरण ले लेंगे और एक ये वाला ले लेंगे। तो इनको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे, ये आपको आता है सबको सिंप्लीफाई करना, तो ये हो गया sine gamma equal to L dash upon L minus one. ये समीकरण नंबर हमारी हो गई छः। अब इसमें क्या करेंगे हम, वही जैसे हमने पिछली बार किया था, पाँच और छः को वर्क करके जोड़ने पर समीकरण फाइव एंड सिक्स को स्क्वायर करके ऐड करने पर, जब भी हमें कोई चीज़ के कंपेयर करते हैं और हमें उसकी कंडीशन निकालनी है तो हम ऐसे ही स्क्वायर करके उसको ऐड करते हैं। ये हो गया हमारे पास में L dash upon L minus one का whole square into cos square alpha, sorry यहाँ पर ई कॉस अल्फा इंटू यहाँ पर ये और आएगा L dash upon L minus one into cos of alpha. तो ये हो गया cos square alpha plus E square L dash square upon L square plus इस वाले को किया हमने इधर वाले को, तो ये यहाँ पर हमारे पास में plus twice E L dash upon L into L dash upon L minus one into cos alpha. ये जो हमारी वाली टर्म है, ये वाली टर्म, इसका जब हम स्क्वायर करेंगे पूरे का, तो यहाँ पर A square plus B square plus twice A B आएगा। तो ये हो गया A square plus B square plus twice A B. फिर साथ में ये इसका स्क्वायर करेंगे तो ये हमारे पास में आएगा plus L dash upon L minus one का whole square into sine square alpha is equal to E square. यहाँ से इन दोनों को स्क्वायर किया तो ये E square cos square gamma plus E square sine square gamma हो गया ई स्क्वायर। अब इसको सिंप्लीफाई कर देंगे तो कंडीशन निकल आएगी। That implies L dash square upon L square cos square alpha plus cos square alpha minus twice L dash upon L cos square alpha plus E square L dash square upon L square plus twice E L dash square upon L square cos alpha minus twice E L dash upon L cos of alpha plus L dash square upon L square sine square alpha plus sine square alpha minus twice L dash upon L sine square alpha equal to E square. यहाँ पर मैंने इस पूरी इक्वेशन को खोल दिया, यहाँ पर इसको खोल, इस वाली टर्म को खोल दिया, यहाँ पर इस टर्म को इससे गुणा कर दिया और फिर सारों को हमने यहाँ पर लिखा। अब इन सबको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे आपस में, ये आप कर लीजिए खुद, इसको सिंप्लीफाई करके जो कटेगा जो काट दीजिए और उसको सबको सिंप्लीफाई करके जो कॉमन आएगा उसको बाहर निकालेंगे तो ये आ जाएगा L dash square upon L square one plus E square plus twice E cos alpha minus twice L dash upon L one plus E cos alpha plus one minus E square equal to zero. That implies L dash upon L equal to one या L dash upon L equal to twice one minus E square upon one plus twice E cos alpha plus E square. अब चूंकि L dash upon L is not equal to one, क्योंकि ये दोनों बराबर नहीं है, तो that is L dash upon L equal to twice one minus E square upon one plus twice E cos alpha plus E square. That implies L dash जो हमको निकालनी थी लेटस रेक्टम वो क्या आ गई, twice L one minus E square upon one plus twice E cos alpha plus E square.
यानी कि that implies L dash equal to twice L one minus E square upon, जिस रूप में हमको दी हुई है हम उस रूप में लिख लेते हैं। हमें इस रूप में सिद्ध करनी थी ई स्क्वायर प्लस टू, तो हम इस रूप में इसको लिख लेते हैं। तो ये आएगा यहाँ पर E square plus twice E cos alpha plus one. तो ये हमारे को निकालना था, ये हमारा प्रूव्ड हुआ। तो इस तरह से हम जो भी हमको सवाल दिए हैं उन सवाल को पढ़ेंगे, क्या दिया है वो लिखेंगे और क्या निकालना है वो लिखेंगे। उसके बाद में जो भी थ्योरम्स है उसके अकॉर्डिंग उनकी इक्वेशंस लिख करके हम उनको सॉल्व करेंगे। Thank you.